जय श्री महाकाल। एक बार फिर से स्वागत आप सभी प्यारे प्यारे बच्चों का आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। Accounting process, basic accounting procedure, journal entry. बेटा जी हम लोग Journal Entry वाला यूनिट कवर कर रहे हैं और इस Journal Entry वाले यूनिट में हमने क्या-क्या कवर कर लिया है एक बार जल्दी से देख लेते हैं। हमने आपको प्रिंसिपल बता दिए थे सारे के सारे, चाहे वो प्रिंसिपल आपके पर्सनल Account से रिलेटेड हो चाहे इन पर्सनल से रिलेटेड हो। साथ ही साथ Journal Entry related to the assets के बारे में आपको बता दिया गया था कि Journal Entry एसेट्स से रिलेटेड कैसे करेंगे, लाइबिलिटी से रिलेटेड कैसे करेंगे, कैपिटल से रिलेटेड कैसे करेंगे, इनकम से रिलेटेड कैसे करेंगे और आपका एक्सपेंस से रिलेटेड कैसे करेंगे। ये सारी बातें हम लोग प्रीवियस के कुछ लेक्चर में पढ़ के आ रहे हैं। आज हम लोग अपना एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नाम क्या है आपका कंपाउंड Journal Entry। या इस कंपाउंड Journal Entry को बच्चे हम लोग एक और नाम देते हैं जिसका नाम क्या है आपका मिक्स्ड Journal Entry। इसको हम लोग क्या नाम देते हैं आपका मिक्स्ड Journal Entry। देखिए ये जो मिक्स्ड Journal Entry होती है इसमें होता क्या है कि जो आपके ट्रांजैक्शन हैं, जो आपके क्या हैं ट्रांजैक्शन हैं, वो सेम नेचर के हैं। वो आपके क्या होते हैं बच्चे, सेम नेचर के ट्रांजैक्शन होते हैं, तब आप उनको एक साथ कर सकते हैं। सेम नेचर के ट्रांजैक्शन का मतलब क्या है, जैसे मान लीजिए आपने पढ़ा है सेल, तो सेल आपका क्रेडिट भी होता है और सेल आपका क्या होता है, कैश भी होता है। सेल आपका कैश भी होता है और क्या होता है आपका क्रेडिट भी होता है। यानी अगर मैं ये कहूं कि good sold of rupees twenty thousand, two lakh मान लीजिए, good sold of rupees two lakh, ठीक है, one lakh fifty thousand rupees receive in cash, receive in cash and remaining, remaining credit. अब देखिए आपने कितने का सामान बेचा बच्चे। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने कितने का सामान बेचा तो आप सब लोग कहोगे कि सर दो लाख का बेच दिया। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपको कितना रुपया मिला तो आप कहोगे कि सर हमको डेढ़ लाख रुपया मिला। अच्छा कितना नहीं मिला तो आप कहोगे कि सर पचास हजार नहीं मिला। तो यहां पर आप दो अलग-अलग एंट्री कर सकते हो। दो अलग-अलग एंट्री का मतलब एक एंट्री तो आप कैश रिसीविंग की कर सकते हो, यानी cash account debit to sale account कर सकते हो, कितने रुपए से, एक लाख पचास हजार से। एक एंट्री तो आप एक ये करोगे, एक दूसरी एंट्री करोगे क्रेडिट की, और वो क्या एंट्री होगी आपकी, debtor account debit to sale account, sales account, वो भी कितने रुपए से आपकी? पचास हजार रुपए से, ठीक है। तो आप दो अलग-अलग एंट्री कर सकते हो, लेकिन अगर आप चाहते हो कि सर हम दो अलग-अलग एंट्री ना करें, एक सिंगल एंट्री में अगर हम इसको एडजस्ट कर सकें, तो क्या ऐसा पॉसिबल है? ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है, और वो पॉसिबल होगा किसके द्वारा? कंपाउंड जर्नल एंट्री के द्वारा, या जिसे हम लोग प्यार से मिक्स्ड जर्नल एंट्री कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? मिक्स जर्नल एंट्री कहते हैं। यानी सेम नेचर के ट्रांजैक्शन को आपको रखना है, सेम नेचर के ट्रांजैक्शन को ही हम कंपाउंड जर्नल एंट्री और मिक्स जर्नल एंट्री के अंतर्गत क्या करेंगे, आपका कवर करेंगे। बात क्लियर हो गई इसमें? इसमें बात क्लियर हो गई, कोई दिक्कत तो नहीं। अब जैसे अगर मान लीजिए सेल और परचेज दोनों एक साथ आ जाए तो उनका कंपाउंड नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि उनका नेचर एकदम अलग-अलग है। उनका नेचर क्या है आपका? अलग-अलग है। बात क्लियर हो गई। अब पहले इसका हम देख लेते हैं कि सर इसकी मिक्स्ड जर्नल एंट्री कैसे बनेगी। देखो बेटा, इसकी मिक्स्ड जर्नल एंट्री होगी आपकी कैश अकाउंट डेबिट कितने से? वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से। फिर उसके बाद आपका डेटर कितने से आपका? फिफ्टी थाउजेंड से। और फिर उसके बाद आपका क्या? टू सेल्स, वो भी कितने रुपए से आपका? दो लाख से। बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये हो गई आपकी कंपाउंड जर्नल एंट्री का एग्जाम्पल। सर कुछ और एग्जाम्पल दे देते तो ज़्यादा मज़ा आ जाता। फिलहाल ये एग्जाम्पल समझ में आया कि नहीं आया? आइए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। नोट डाउन सबका हो गया है, जल्दी से नोट डाउन करेंगे। चलिए आइए देखते हैं। अब जैसे एक और एग्जाम्पल हम उठा के यहाँ पे देखते हैं। अब मान लीजिए कि आपने एक तारीख को, ठीक है, एक तारीख को सैलरी पे की, एक तारीख को देखिए ज़रा आपने क्या किया कि पंद्रह हज़ार रुपया आपने सैलरी दिया, ठीक है। फिर आपने क्या किया कि बीस हज़ार रुपया आपने रेंट का दे दिया, पाँच हज़ार रुपया आपने क्या दे दिया, वेजेस का दे दिया। पाँच हज़ार रुपया आपने क्या कर दिया, वेजेस का दे दिया, ठीक। पंद्रह हज़ार आपने सैलरी का दिया, बीस हज़ार आपने रेंट का दिया और पाँच हज़ार आपने किसका दे दिया, वेजेस का दे दिया कैश में। तो अब यहाँ पे चाहो तो आप तीन अलग-अलग एंट्री करो। तीन अलग-अलग एंट्री का मतलब क्या होगा, अगर हम सैलरी की बात करेंगे तो salary account debit to cash, अगर हम रेंट की बात करेंगे तो rent account debit to cash, और अगर हम वेजेस की बात करेंगे तो वेजेस अकाउंट डेबिट टू क्या, कैश। यानी तीन अलग-अलग एंट्री आपके सामने बन के आएगी। एक एंट्री तो ये बनेगी सैलरी अकाउंट डेबिट, एक एंट्री क्या होगी आपकी, salary account debit to cash, है ना। दूसरी एंट्री क्या होगी बेटा, wages account debit to cash.
Salary account debit to cash, फिर दूसरी एंट्री क्या होगी आपकी, rent account debit to cash, और तीसरी एंट्री आपकी क्या होगी, wages account debit to cash. अब अगर इन सबको हमें एक में कन्वर्ट करना रहे, इन सबको अगर हमें एक एंट्री में कन्वर्ट करना रहे तो वो एंट्री आपकी क्या कहलाएगी, मिक्स एंट्री कहलाएगी। तो हम वहाँ पे एक एंट्री, एक सिंगल एंट्री कर सकते हैं, salary account debit, rent account debit, क्या आपका rent account debit, wages account debit to cash account. Salary कितने से आपका, पंद्रह हज़ार से, वेजेस रेंट कितने आप, रेंट कितना बीस हज़ार से, वेजेस कितना आपका पाँच हज़ार से, तो टोटल कितना हो गया आपका चालीस हज़ार। बताइए ये मिक्स जर्नल एंट्री समझ में आ गई कि नहीं आ गई, कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए फिर बहुत अच्छी बात है। अब मिक्स जर्नल एंट्री के बाद हम अपना अगला पॉइंट देखते हैं। नोट डाउन कर लीजिए सभी लोग, और जिनका नोट हो गया है वो नेक्स्ट पोर्शन लिखें, नेक्स्ट पार्ट लिखें, और वो लिखें ओपनिंग जर्नल एंट्री। लिखेंगे ओपनिंग जर्नल एंट्री। सर ये ओपनिंग जर्नल एंट्री क्या होता है, आओ बताते हैं बेटा। ओपनिंग जर्नल एंट्री ध्यान से सुनिएगा बेटा। अगर हम बात करें एसेट्स की, अगर हम बात करें कैपिटल की, या अगर हम बात करें लाइबिलिटी की, तो एसेट्स, कैपिटल और लाइबिलिटी, इन्हीं तीनों ट्रांजैक्शन का ही ओपनिंग जर्नल एंट्री होता है। ध्यान से सुनना जो मैंने बोला है, इन्हीं तीनों ट्रांजैक्शन का आपका क्या होता है, ओपनिंग जर्नल एंट्री होता है। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर एक बात बताइए, एक्सपेंस या फिर इनकम, एक्सपेंस या फिर इनकम, क्या इनका कोई ओपनिंग जर्नल एंट्री नहीं होती है? मान लीजिए एक नंबर का सवाल आए कि जरा बताइए ओपनिंग जर्नल एंट्री किससे रिलेटेड है, एसेट से, कैपिटल से या लाइबिलिटी से, तो आप कहेंगे इन तीनों से। आपके सामने ऑप्शन भी आ जाए क्या इनकम और एक्सपेंस से भी रिलेटेड है, तो आप कहेंगे नहीं सर। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए बच्चे क्योंकि इनकम और एक्सपेंस को हम ट्रांसफर कर देते हैं कहाँ, अपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करके उसको खत्म कर देते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में उसको खत्म कर देते हैं ट्रांसफर करके। लेकिन अगर हम एसेट्स की बात करें, क्योंकि एसेट्स का जो फ्यूचर यूज है वो लॉन्ग टर्म है ना, सिर्फ एक साल में ही उसकी वैल्यू खत्म होगी या वो आगे बढ़ती रहेगी? बढ़ती रहेगी। अगर हम कैपिटल की बात करें तो कैपिटल क्या एक ही बार लगेगा? नहीं सर, उसकी वैल्यू तो हर बार क्या होती रहती है, बढ़ती रहती है, बढ़ेगी घटेगी। लाइबिलिटी की बात करेंगे तो लाइबिलिटी में यानी फ्यूचर ऑब्लिगेशन, यानी इसको हमें आगे क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर हम एक्सपेंस की बात करें, अगर इनकम की बात करें, तो ये आपका ड्यूरिंग द ईयर से ही रिलेटेड होता है, इसी वजह से इसका कोई भी ओपनिंग जर्नल एंट्री नहीं होता है। बात क्लियर हो गई? यानी opening journal entry is related to the assets, capital and liability. बात क्लियर हो गई बच्चे? अब यहां पर एक चीज और देखिए, एसेट्स का बैलेंस ऑलवेज क्या होता है, डेबिट, और कैपिटल और लाइबिलिटी का बैलेंस ऑलवेज क्या होता है, क्रेडिट होता है। तो इस हिसाब से अगर हम जर्नल एंट्री की बात करें कि सर जर्नल एंट्री क्या बनेगी हमारी, तो हमारी जर्नल एंट्री बनेगी, ओपनिंग जर्नल एंट्री बनेगी भैया assets account debit to capital to liability, to capital to liability. Opening journal entry समझ में आ गई? तो opening journal entry which are related to the assets, capital and liability. Assets का बैलेंस क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। कैपिटल का बैलेंस क्या करेंगे आपका, क्रेडिट करेंगे, और लाइबिलिटी का बैलेंस क्या करेंगे हम, क्रेडिट करेंगे। ठीक है। अच्छा, एक पॉइंट यहां पे समझना बच्चे, कभी-कभी क्या होगा कि मान लीजिए आपका एसेट साइड, एसेट साइड आपका कम है, एसेट साइड आपका क्या रहेगा, कम रहेगा, मतलब आपका कैपिटल और लाइबिलिटी साइड ज़्यादा रहेगा।
एसेट साइड कम रहेगा, कैपिटल और लाइबिलिटी साइड क्या रहेगा आपका, ज़्यादा रहेगा। तो उस केस में जो आपका डिफरेंस आएगा, जो आपका क्या आएगा, डिफरेंस आएगा, उस डिफरेंस को हम नाम देंगे गुडविल का। हम उस डिफरेंस को नाम क्या देंगे आपका, गुडविल का नाम देंगे। बात क्लियर हो रही है? यानी अगर assets is a less than capital और लाइबिलिटी, तो जो, जो डिफरेंस आएगा, जितने अमाउंट का डिफरेंस रहेगा, वो डिफरेंस आपका क्या कहलाएगा, गुडविल कहलाएगा। अभी मैं जर्नल एंट्री में इसको समझाऊंगा आपको, ठीक है। उसी के अपोजिट, उसी के अपोजिट मान लीजिए आपका एसेट्स ज्यादा है, आपका एसेट्स क्या है, ज्यादा है, और किससे ज्यादा है, आपके कैपिटल और लाइबिलिटी से ज्यादा है, तो जो आपका डिफरेंस है, जो आपका क्या है, डिफरेंस है, वो डिफरेंस आपका चला जाएगा कैपिटल रिजर्व में। कहां चला जाएगा आपके कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा। बात क्लियर हो गई? यानी अगर एसेट्स ज्यादा है आपके कैपिटल और लाइबिलिटी से, तो जो डिफरेंस आएगा वो डिफरेंस आपका कहां चला जाएगा, कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा। और अगर एसेट्स कम है कैपिटल और लाइबिलिटी से, तो जो डिफरेंस आएगा वो डिफरेंस किस में चला जाएगा, आपके गुडविल में चला जाएगा। ये पॉइंट समझ में आ गया। और सर मान लीजिए अगर बराबर बराबर रहे, तो अगर बराबर है तो ना तो गुडविल आएगा ना तो क्या आएगा आपका, कैपिटल रिजर्व आएगा। चलिए आइए देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। तो अब क्वेश्चन में जैसे मान लीजिए कि, अ, एक कंपनी है जिसका नाम है एक्स कंपनी। अब इसका ओपनिंग बैलेंस है, क्या है आपका ओपनिंग बैलेंस। तो ओपनिंग बैलेंस पे इसके पास कैश आपका पाँच हज़ार का है, बैंक बैलेंस आपका मान लीजिए पंद्रह हज़ार का है, आपका मशीनरी तीस हज़ार की है, मशीनरी आपकी कितने की है, तीस हज़ार की है, डेटर बैलेंस आपका दस हज़ार रुपये का है। उसके बाद अगर हम कैपिटल की बात करें, अगर हम किसकी बात करें, कैपिटल की बात करें, तो कैपिटल आपका मान लीजिए तीस हज़ार का है। क्रेडिटर की बात करें तो क्रेडिटर आपका बीस हज़ार का है, और बिल पेबल की बात करें हम तो बिल पेबल आपका दस हज़ार रुपये का है। अब आपसे क्वेश्चन कहता है pass the opening journal entry. Question आपसे क्या कहता है, pass the opening journal entry. तो अब देखिए कैश आपके लिए क्या होता है बेटा, कैश आपके लिए क्या है, बैंक आपके लिए क्या है, एसेट्स, मशीनरी आपके लिए क्या है, एसेट्स, डेटर आपके लिए क्या है, एसेट्स। इसका मतलब ये सारे बैलेंस आपके क्या हो जाएंगे, डेबिट हो जाएंगे। यानी अगर हमें एंट्री करनी है तो हमारी एंट्री क्या होगी आपकी, चलिए एंट्री देखेंगे। एंट्री क्या होगी हमारी? कैश Account डेबिट कितने से बच्चे? फाइव थाउजेंड से। फिर बैंक की बात करेंगे तो बैंक Account डेबिट कितने से? फिफ्टीन थाउजेंड से। मशीनरी की बात करें तो मशीनरी आपकी कितने से? थर्टी थाउजेंड से। फिर अगर हम डेटर की बात करें तो डेटर कितने से आपका? टेन थाउजेंड से। फिर उसके बाद टू कैपिटल, कैपिटल कितने से आपका? तीस हज़ार से। क्रेडिटर आपकी लाइबिलिटी होती है तो क्रेडिटर आपका कितने से? बीस हज़ार से। और टू बिल पेबल, टू क्या आपका? बिल पेबल, और बिल पेबल आपका कितने से? टेन थाउजेंड से। ज़रा देखिए डेबिट साइड में कितना आ रहा है और क्रेडिट साइड में कितना आ रहा है। डेबिट साइड में आ रहा है ट्वेंटी, थर्टी, फिफ्टी हो गया सिक्सटी, यहाँ पे कितना हो गया सिक्सटी, यानी एसेट्स बराबर कैपिटल प्लस लाइबिलिटी है। एसेट्स बराबर क्या है आपका? कैपिटल प्लस लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी है। इस वजह से कोई गुडविल और कोई भी कैपिटल रिजर्व क्रिएट नहीं हुआ है, कोई गुडविल और कोई भी कैपिटल रिजर्व आपका क्रिएट नहीं हुआ है। ठीक, नोट डाउन करिए। चलिए बेटा आगे देखेंगे। अब मान लीजिए यही सेम क्वेश्चन उठाते हैं हम, ठीक है, यही क्या उठाते हैं, सेम क्वेश्चन उठाते हैं। चलिए अलग क्वेश्चन कर लेते हैं दूसरा कोई। आपको ओपनिंग जर्नल एंट्री करनी है और ओपनिंग जर्नल एंट्री में आपका एसेट साइड आपको दे रखा है। मान लीजिए कैश है आपका पंद्रह हज़ार, बैंक है आपका पाँच हज़ार, डेटर है आपका तीस हज़ार, मशीनरी है हमारी बीस हज़ार, फर्नीचर है हमारा बीस हज़ार, ठीक। कैपिटल पचास हज़ार, कैपिटल कितना आपका पचास हज़ार, और लाइबिलिटी है आपकी मान लीजिए चालीस हज़ार। लाइबिलिटी कितनी है हमारी चालीस हज़ार, ठीक है। लाइबिलिटी में क्या क्रेडिटर लिख लीजिए यहाँ पे, क्रेडिटर है आपका चालीस हज़ार और बिल पेबल है आपका <clears throat> bill payable है आपका दस हज़ार, ठीक है बेटा। अब एंट्री करते हैं, तो कैश Account डेबिट कितने से आपका पंद्रह हज़ार से, बैंक Account डेबिट कितने से आपका पाँच हज़ार से। फिर डेटर की बात करेंगे, डेटर Account डेबिट कितने से आपका तीस हज़ार से। मशीनरी की बात करेंगे तो मशीनरी हो गया आपका कितने से बीस हज़ार से। फर्नीचर की बात करेंगे तो फर्नीचर Account डेबिट कितने से बीस हज़ार से। अच्छा, टोटल एसेट साइड कितना आ रहा है जोड़िए ज़रा, पंद्रह पाँच बीस, बीस तीस कितना हो गया पचास, पचास बीस कितना हो गया सत्तर, और सत्तर बीस कितना हो गया आपका नब्बे हो गया। सत्तर बीस कितना हो गया आपका नब्बे। एक लाइन छोड़कर नीचे लिखिएगा, एक लाइन छोड़कर टू कैपिटल, कैपिटल कितना है आपका, अब आप कहोगे कि सर कैपिटल हमारा पचास हज़ार है, ठीक है। क्रेडिटर, क्रेडिटर कितना है आपका, आप कहोगे कि सर चालीस हज़ार है। उसके बाद कहोगे टू बिल पेबल, और बिल पेबल कितना है आपका दस हज़ार है। बिल पेबल आपका कितना है बेटा दस हज़ार है। अब बताइए डेबिट साइड ज़्यादा आ रहा है कि क्रेडिट साइड ज़्यादा आ रहा है? अब आप कहोगे कि सर हमारा जो डेबिट साइड है वो नब्बे हज़ार है, लेकिन अगर हम क्रेडिट साइड की बात करें तो क्रेडिट साइड हमारा एक लाख है। यानी अब देखिए कौन सा डिफरेंस आ रहा है, ये पहला वाला आ रहा है ना, यानी एसेट्स क्या है आपकी कम है और कैपिटल और लाइबिलिटी जो है वो आपकी क्या है ज़्यादा है। तो जो डिफरेंस आएगा उसे हम किस साइड लिखेंगे गुडविल, और गुडविल आपकी क्या होती है एसेट्स, और एसेट्स अगर होती है तो सीधी सी बात है हम उसे किधर किधर लिखेंगे डेबिट साइड में लिखेंगे ना, यानी यहाँ पे हम क्या लिखेंगे गुडविल, क्या लिखेंगे आपका गुडविल, यानी गुडविल Account डेबिट, और कितने से आपका दस हजार से, और ये आपका बैलेंसिंग फिगर हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका बैलेंसिंग फिगर हो जाएगा। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? बात क्लियर हो गई बेटा, कोई दिक्कत?
नहीं। बात क्लियर हो गई बेटा? अच्छा अब कुछ बच्चों के दिमाग में एक सवाल आएगा कि सर एक बात बताओ, गुडविल की तो हम रिकॉर्डिंग करते ही नहीं हैं, गुडविल की तो हम रिकॉर्डिंग करते ही नहीं हैं, हमने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा था। तो बेटा जी अगर आपको याद हो तो आपने टू टाइप ऑफ गुडविल पढ़ा था, एक था आपका सेल्फ जनरेटेड गुडविल और एक था आपका परचेज्ड गुडविल। तो सेल्फ जनरेटेड गुडविल की हम जर्नल एंट्री नहीं करते हैं, लेकिन जो हमारी परचेज गुडविल होती है उस परचेज गुडविल की हम क्या करते हैं, आपका जर्नल एंट्री करते हैं। अब समझ में आ गया? तो सेल्फ जनरेटेड की एंट्री नहीं की जाती, जबकि ये जो गुडविल आप दिखा रहे हो ना, ये गुडविल आपकी क्या है, परचेज्ड गुडविल है। ये गुडविल आपकी क्या है भैया, परचेज्ड गुडविल है। बात क्लियर हो गई, समझ में आ गया। चलिए आगे बात करते हैं। अब तीसरा वाला भी केस देख लेते हैं जिसमें आपका कैपिटल रिजर्व क्रिएट होता है। अब जैसे मान लीजिए तीसरे वाले केस की अगर हम बात करें, इसी क्वेश्चन को उठा लीजिए आप, आप तीसरे वाले क्वेश्चन को सेम ऐसे नोट करिए, बस आप बिल पेबल मत नोट करिए और क्या मत नोट करिए, क्रेडिटर मत नोट करिए, या क्रेडिटर को आप एक काम करिए, क्रेडिटर को बीस हज़ार नोट कर लीजिए। क्रेडिटर को कितना मान लीजिए, बीस हज़ार नोट कर लीजिए, बाकी कुछ चेंज मत करिएगा। हाँ ठीक है, यानी एसेट्स आपकी पंद्रह हज़ार है, बैंक आपका दस हज़ार है तीसरे वाले केस में, डेटर आपका, सॉरी बैंक आपका पाँच हज़ार है, डेटर आपका तीस हज़ार है, मशीनरी बीस हज़ार है, फर्नीचर दो हज़ार है, कैपिटल पचास हज़ार है, क्रेडिटर आपका बीस हज़ार है। अब आपसे कहता है कि एंट्री करो, आपसे क्या कह रहा है, एंट्री करो। तो ठीक है सर, एंट्री कर दे रहे हैं हम। आओ देख लेते हैं एंट्री क्या होगी हमारी। भाई एंट्री क्या होगी, कैश अकाउंट डेबिट कितने से आपका, पंद्रह हज़ार से। फिर उसके बाद bank account debit, bank account debit कितने से आपका, पाँच हज़ार से। फिर डेटर की बात करते हैं, डेटर अकाउंट डेबिट कितने से आपका, तीस हज़ार से। फिर उसके बाद मशीनरी की बात करते हैं, मशीनरी अकाउंट डेबिट कितने से आपका, बीस हज़ार से। फर्नीचर की बात करते हैं तो फर्नीचर अकाउंट डेबिट कितने से आपका, बीस हज़ार से। ठीक है, उसके बाद टू कैपिटल, टू कैपिटल और कैपिटल कितने से आपका, पचास हज़ार से। कैपिटल कितने से आपका, पचास हज़ार से। और जैसे ही हम बात करते हैं आपकी, ध्यान दीजिएगा, जैसे ही हम बात करेंगे किसकी, क्रेडिटर की, जैसे हम बात करेंगे किसकी, क्रेडिटर की, तो क्रेडिटर में कितना रुपया है, बीस हज़ार है। इस बार जरा बताइए किसकी वैल्यू ज़्यादा है, डेबिट साइड की वैल्यू ज़्यादा है या क्रेडिट साइड की वैल्यू ज़्यादा है? हम्म, डेबिट साइड की वैल्यू ज़्यादा है। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टू क्रेडिटर, तो टू क्रेडिटर कितना आपका? बीस हज़ार। तो इनकी वैल्यू ज़्यादा है as a compare to the credit, तो जो डिफरेंस आएगा वो आपका क्या कहलाएगा? कैपिटल रिजर्व कहलाएगा। क्या कहलाएगा आपका? कैपिटल रिजर्व। और ये हो गया आपका बैलेंसिंग फिगर। कितना आएगा अमाउंट बताइए, कितना आएगा आपका? बीस हजार। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? चलिए फिर बेटा अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं और नेक्स्ट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और वो है क्या आपका, लिखिए ज़रा मेरे साथ, discount. Journal entry related to the discount. Journal entry related to discount. अच्छा, ये जो डिस्काउंट शब्द आपके सामने दिख रहा है, ज़रा आप मुझे बताइए कि ये डिस्काउंट आपके लिए बिजनेस के लिए प्रॉफिट होता है कि लॉस होता है? कितने लोग कहते हैं सर डिस्काउंट हमारे लिए लॉस होता है? हाथ उठाइए। बिजनेस के लिए, बिजनेस के लिए लॉस होता है, ठीक है, सही है। चलिए <clears throat> अब मेरी बात सुनिए जरा ध्यान से बेटा जी। जब हम डिस्काउंट की बात करते हैं तो डिस्काउंट का मतलब क्या होता है कि जो भी हमारा सेल प्राइस है या जो भी हमारा प्राइस, परचेज प्राइस है, उससे हमें कम प्राइस में पैसा देना या लेना पड़े, है ना, ये तो कहानी है। अब सुनो ध्यान से, अगर डिस्काउंट अलाउ किया जा रहा है, अगर डिस्काउंट क्या किया जा रहा है, अलाउ किया जा रहा है, तो फिर वो आपके लिए क्या कहलाएगा, लॉस कहलाएगा। यानी अगर आप डिस्काउंट अलाउ कर रहे हैं तो वो आपके लिए क्या कहलाएगा, लॉस कहलाएगा। लेकिन अगर आप डिस्काउंट रिसीव कर रहे हैं, अगर आप डिस्काउंट क्या कर रहे हैं, रिसीव कर रहे हैं, तो वो आपके लिए क्या कहलाएगा, प्रॉफिट कहलाएगा। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर एक बात बताइए, ये डिस्काउंट अलाउ होता कब कब है या डिस्काउंट रिसीव कब कब होता है? आपके मन में ये सवाल आ गया कि नहीं आ गया? बस सर अभी अभी जस्ट आया है, आपने जैसे पूछा वैसे ही आया। चलिए बहुत अच्छी बात है, कम से कम आया तो, नहीं तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके दिमाग में बोलने के बादों नहीं आता है, लेकिन खैर आपके अंदर आ गया ना, आए, आ गया, चलो अच्छी बात है। तो डिस्काउंट अलाउ कब होता है बेटा, ध्यान दीजिएगा, डिस्काउंट अलाउ दो सिचुएशन में होता है। कितने सिचुएशन में होता है? दो सिचुएशन में होता है। और वो सिचुएशन, पहली सिचुएशन क्या होती है कि सर जब हम सेल करते हैं, जब हम क्या करते हैं, सेल करते हैं, या फिर जब हम कैश रिसीव करते हैं। दो सिचुएशन, जब हम सेल करते हैं या जब हम कैश रिसीव करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए आपकी, आपकी एक दुकान है, आप एक बिजनेस वाले हैं, मैं आपकी दुकान पे आया, मैंने कहा कि भैया मुझे एसी चाहिए, तो आपने कहा अरे गुरुजी आप तो हमारे सर हैं, जो इच्छा है वो लीजिए, एसी चाहिए, फ्रिज चाहिए, कूलर चाहिए, क्या चाहिए सर? मैंने कहा बाबू एसी चाहिए, ठीक है। मेरे साथ मेरे ही मतलब जैसे मैं इंटर किया वैसे ही एक व्यक्ति और इंटर कर गया, उसको भी सेम एसी चाहिए था जो मुझे चाहिए था। अब एसी का प्राइस आपने दूसरे वाले व्यक्ति को बत्तीस हजार बताया, ठीक है, कितना बताया? बत्तीस हजार बताया। मैंने भी कहा बाबू कितने का है, आप बताओ कितने का बताओगे मुझे, बत्तीस हजार या बत्तीस हजार से थोड़ा सा कम? थोड़ा सा कम बताओगे। कारण, अरे मैं आपका टीचर हूं भाई, मैं आपका क्या हूं, टीचर हूं। अब अलग बात है कसम खा लो, ठीक है, ठीक है, वो अलग चीज है। तो आप ये चीज देखिए कि भाई मैं आपका टीचर था इसीलिए आपने मेरे को दो हज़ार का डिस्काउंट दे दिया, सर आपके लिए तीस हज़ार, दुनिया के लिए बत्तीस हज़ार, लेकिन आपके लिए क्या तीस हज़ार। तो इसका मतलब क्या हो गया, देखो आपने डिस्काउंट अलाउ किया ना, तो डिस्काउंट अलाउ कब किया? जब आपने सेल किया। जब आपने क्या किया? जब आपने सेल किया, तभी तो आप डिस्काउंट अलाउ करोगे। और दूसरी condition cash receive, cash receive. अब मैं पे करने लगा, मैं क्या करने लगा, पे करने लगा। मेरे सब पास कई सारे ऑप्शन आ गए। क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करोगे दस परसेंट डिस्काउंट हो जाएगा, यूपीआई से करोगे दो परसेंट डिस्काउंट हो जाएगा, ईएमआई से करोगे तो एक परसेंट डिस्काउंट हो जाएगा। तो मैंने क्रेडिट कार्ड ऑप्शन चूज कर लिया, तो मुझे फिर से दस परसेंट डिस्काउंट मिल गया कि नहीं मिल गया? तो यानी पेमेंट जब मैं कर रहा हूं, जब मैं पेमेंट क्या कर रहा हूं, कर रहा हूं, इसका मतलब जब आप पेमेंट क्या कर रहे हो, रिसीव कर रहे हो। जब आप पेमेंट क्या कर रहे हो, रिसीव कर रहे हो। जैसे हमारी क्लास में एक लड़का है जिसका नाम है पीयूष रावत, सुनना ध्यान से, क्लास टेंथ में वो पढ़ाई किया, उसकी पेंडिंग फीस चार हजार रुपए, उसकी पेंडिंग फीस कितनी, चार हजार रुपए। अगर आप पहला एग्जाम्पल नहीं समझ पाए तो ये वाला समझ में आ जाएगा आपको। अब वो क्लास इलेवेंथ में आया पढ़ने मेरे पास, <clears throat> कब आया? क्लास अलेवेंथ में पढ़ने आया, पढ़ के जा चुका है कित कब? टेंथ, टेंथ में, और उसकी पेंडिंग फीस कितनी थी? चार हजार। अच्छा, साइंस डिपार्टमेंट अलग है मेरी कोचिंग में और commerce डिपार्टमेंट अलग है मेरी कोचिंग में। अब साइंस वाले टीचर कह रहे हैं, अरे पीयूष तुम चार हजार अगर नहीं दे रहे हो तो कम से कम चलो तुम तीन ही हजार दे दो मेरे को, तीन ही हजार दे दो, यानी आपको मैं एक हजार का क्या दे दे रहा हूं, डिस्काउंट दे दे रहा हूं ना। तो कैश रिसीव करते समय आप डिस्काउंट क्या करेंगे, अलाउ करेंगे। यानी डिस्काउंट अलाउ दो सिचुएशन में होगा, एक तो जब हम सेल करेंगे और दूसरा जब हम क्या करेंगे, कैश को रिसीव करेंगे। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? अच्छा सर, डिस्काउंट रिसीव हमें कब होगा एज अ बिजनेस? ये जो पॉइंट आपको बताया मैंने, ये किसको लेकर बताया है? बिजनेस को लेकर बताया है ना। ये किसको लेकर बताया है? आपके बिजनेस को लेकर बताया है। तो बिजनेस को डिस्काउंट अलाउ कब होगा? दो सिचुएशन समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अब सर एक बात बताओ सर, डिस्काउंट बिजनेस को भी रिसीव होगा क्या? बिजनेस को भी डिस्काउंट रिसीव हो सकता है क्या? क्यों नहीं हो सकता यार? एक बात बताओ, कस्टमर सामान किससे खरीदता है? एक बात बताओ, कस्टमर सामान किससे खरीदता है? आप कहोगे रिटेलर से। रिटेलर किससे सामान खरीदता है? होलसेलर से। होलसेलर किससे सामान खरीदता है? डिस्ट्रीब्यूटर से। डिस्ट्रीब्यूटर किससे सामान खरीदता है? कंपनी से, है ना। तो अगर मान लीजिए आप रिटेलर हैं तो आप डिस्काउंट की उम्मीद किससे करेंगे? होलसेलर से ना। तो होलसेलर आपको डिस्काउंट देगा कि नहीं देगा? तो यानी बिजनेस को भी तो डिस्काउंट रिसीव होगा कि नहीं डिस्काउंट रिसीव होगा? समझ में आ गया? तो यानी बिजनेस को डिस्काउंट रिसीव कब होगा ये भी जान लीजिए। बिजनेस को डिस्काउंट दो सिचुएशन में रिसीव होगा। पहला, जब बिजनेस किसी दूसरे बिजनेस से सामान खरीदे, यानी जब होलसेलर से सामान खरीदेगा कौन? रिटेलर। जब डिस्ट्रीब्यूटर से सामान खरीदेगा कौन? होलसेलर। बात समझ में आ गई? यानी बिजनेस को भी डिस्काउंट मिलेगा at the time of a purchase. At the time of क्या पीयूष? परचेस। अच्छा पीयूष बैठे हैं क्लास में, पेमेंट कर दो यार, ठीक है। आगे देखो, दूसरा पॉइंट क्या, पहला पॉइंट समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब दूसरा सिचुएशन देखो। दूसरा सिचुएशन क्या कि सर अब हम कैश क्या करेंगे, पे करेंगे तो हमें डिस्काउंट रिसीव होगा। जब हम कैश क्या करेंगे, पे करेंगे तो हमें डिस्काउंट क्या होगा, रिसीव होगा। जैसे अगर मैं होल डिस्ट्रीब्यू, अगर मैं रिटेलर हूं, अगर मैं क्या हूं, रिटेलर हूं, मैंने सामान खरीदा किससे, होलसेलर से। अब होलसेलर से मैंने सामान खरीदा, सीधी सी बात है उसको पेमेंट करूंगा कि नहीं करूंगा। अब बिल आया मान लीजिए पांच हजार दो रुपए का, कितने का बिल आया?
कितना रुपया पे करूंगा मैं? दो रुपया नहीं पे करूंगा क्या? यानी भुगतान कितना करूंगा मैं? पाँच हज़ार। तो फिर से दो रुपए का डिस्काउंट पा गया कि नहीं पा गया मैं? तो यानी आपके लिए जब आप पेमेंट करेंगे, जब हाँ? आया ठीक, एक मिनट बस, जब आप क्या करेंगे, कैश पेमेंट करेंगे तो आपको डिस्काउंट क्या हो जाएगा, रिसीव हो जाएगा। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? बेटा नोट डाउन करेंगे जरा जल्दी से इतना। चलिए देखेंगे जरा ध्यान से। बेटा जी जब हम टाइप ऑफ डिस्काउंट की बात करेंगे तो डिस्काउंट हमारे सामने दो तरीके का रहेगा, एक आपका रहेगा ट्रेड डिस्काउंट और दूसरा क्या रहेगा आपका कैश डिस्काउंट। देखिए ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट, इन दोनों के डिफरेंस को आप समझिए और फिर जब आप इनके डिफरेंस को समझ लेंगे तो उससे रिलेटेड जो जर्नल एंट्री होती है उसको करने में आपको मज़ा आएगा। ठीक है, पहली बात तो ये जानिए कि ये ट्रेड डिस्काउंट होता क्या है या इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है। अगर आपसे कोई पूछे कि ट्रेड डिस्काउंट है क्या, तो आप कहोगे कि सर ट्रेड डिस्काउंट वो जो कैश नहीं होता, कैश डिस्काउंट नहीं होता, और कैश डिस्काउंट वो जो ट्रेड डिस्काउंट नहीं होता। तो अगर आप ऐसा आंसर देंगे तो वो कंफ्यूज हो जाएगा, आप नहीं, वो नहीं, आप भी कंफ्यूज हो जाएंगे अगर मैं इस तरीके का आंसर दूं। तो आप सबसे पहले ये जानो कि ट्रेड डिस्काउंट या कैश डिस्काउंट को देने का ऑब्जेक्टिव क्या होता है। ध्यान से सुनिएगा, जब हम ट्रेड डिस्काउंट की बात करते हैं तो ट्रेड डिस्काउंट का जो ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है इंक्रीजिंग ऑफ द सेल. क्या होता है आपका? इंक्रीजिंग ऑफ सेल, यानी ज्यादा से ज्यादा बिक्री हम करने के उद्देश्य से ट्रेड डिस्काउंट देते हैं। ज्यादा से ज्यादा बिक्री करने के उद्देश्य से हम क्या करते हैं, ट्रेड डिस्काउंट देते हैं। एग्जाम्पल, आपने देखा होगा एंड सीजन सेल चलता है, दिवाली सेल चलता है, होली सेल चलता है, फेस्टिवल सेल चलता है। तो उस सेल में जो लिखते हैं ना सिक्सटी परसेंट ऑफ, स्टार्टिंग में फोर्टी परसेंट ऑफ, अब शॉपिंग हुई और आसान, जब सब कुछ मिले सस्ते दाम पे। तो ये जो सस्ता दाम बता रहे हैं, ये जो प्राइस गिरा रहे हैं, ये प्राइस किस डिस्काउंट के बेस पे गिरा रहे हैं? ट्रेड डिस्काउंट के बेस पे गिरा रहे हैं। किस बेस पे गिरा रहे हैं बेटे? ट्रेड डिस्काउंट। हिंदी में व्यापारिक छूट कहा जाता है इसे। क्या कहा जाता है? व्यापारिक छूट। एक चीज और जानिएगा आप लोग कि जो डिस्काउंट की बात की जाती है, डिस्काउंट ऑलवेज प्रॉफिट में से दिया जाता है। ऑलवेज किसमें, किसमें से दिया जाता है बच्चे? प्रॉफिट में से दिया जाता है। कॉस्ट में से कभी भी डिस्काउंट नहीं दिया जाता। कुछ बच्चों के मन में यह सवाल रहता है कि सर जो डिस्काउंट दिया जा रहा है वो किसमें से दिया जाएगा, प्रॉफिट या कॉस्ट? तो आंसर क्या है आपका? प्रॉफिट। पहले आप उस चीज को बेचकर बीस रुपया कमाते थे, अब आप उस चीज को बेच के दस रुपया कमाएंगे।
और भाई एक बात बताइए, अगर हम सेल प्राइस की बात करें, अगर हम किसकी बात करें, सेल प्राइस या परचेज प्राइस की बात करें, तो फॉर्मूला क्या होता है? कॉस्ट प्लस प्रॉफिट ही तो होता है। कॉस्ट प्लस क्या होता है आपका? प्रॉफिट। तो जो डिस्काउंट दिया जाएगा वो दिया जाएगा किसमें से? प्रॉफिट में से, ना कि कॉस्ट में से। बात क्लियर हो गई। तो ट्रेड डिस्काउंट का ऑब्जेक्टिव क्या है सर? इंक्रीजिंग द सेल, यानी सेल को ज्यादा से ज्यादा हमें क्या करना है? निकालना है, स्टॉक को ज्यादा से ज्यादा निकालना है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। लेकिन जैसे ही हम कैश डिस्काउंट की बात करते हैं तो कैश डिस्काउंट का ऑब्जेक्टिव होता है quickly receive money, quickly receive money, यानी सर जल्द से जल्द हम पैसा रिसीव करना चाहते हैं। जल्द से जल्द हम क्या रिसीव करना चाहते हैं? पैसा। एग्जाम्पल से समझो, जब आप लोग कोई भी ऑनलाइन सामान मंगाते हो तो आपके सामने ऑप्शन रहता है तुरंत पे करने का, और एक ऑप्शन रहता है पे लेटर करने का, और एक ऑप्शन रहता है कैश ऑन डिलीवरी करने का। तो अगर आप कैश ऑन डिलीवरी करते हैं तो आपको पाँच रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ता है, दो रुपया तीन रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ता है। पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा है? लेकिन अगर आप तुरंत पेमेंट कर रहे हैं तो हो सकता है दस परसेंट पंद्रह परसेंट आपको क्या मिल जाए, छूट मिल जाए। तो कैश डिस्काउंट इसलिए दिया जाता है ताकि आप जल्द से जल्द क्या रिसीव करो, पैसा रिसीव कर सको। जल्द से जल्द पैसा क्या करना चाहते हो आप, रिसीव करना चाहते हो, इसीलिए आप कैश डिस्काउंट देना चाहते हो। बात क्लियर हो गई बेटा। अब एक चीज और समझो, पहला पॉइंट समझ में आ गया। दूसरा पॉइंट, जो ट्रेड डिस्काउंट होता है वो कैश एंड क्रेडिट दोनों ट्रांजैक्शन पे अलाउ होता है, यानी कैश और क्रेडिट दोनों ट्रांजैक्शन पे आपका ट्रेड डिस्काउंट क्या होता है, अलाउ होता है। यानी आप चाहे नगद में सामान बेचो, चाहे उधार में बेचो, चाहे नगद में खरीदो, चाहे उधार में खरीदो, अगर ट्रेड डिस्काउंट है तो दोनों कंडीशन पे अलाउ होगा। लेकिन अगर हम कैश की बात करें, कैश डिस्काउंट की बात करें, तो कैश डिस्काउंट ऑलवेज किस ट्रांजैक्शन के साथ दिया जाएगा, कैश ट्रांजैक्शन के साथ दिया जाएगा। किस ट्रांजैक्शन के साथ दिया जाएगा आपका, कैश ट्रांजैक्शन के साथ दिया जाएगा। बताओ समझ में आ गया? यानी किसी ने पूछा कि ट्रेड डिस्काउंट कब दिया जाएगा, तो आप कहोगे कि सर कैश और क्रेडिट दोनों ट्रांजैक्शन पे। किस ट्रांजैक्शन पे दिया जाएगा, तो आंसर क्या दोगे आप, कैश और क्रेडिट दोनों ट्रांजैक्शन पे। कैश डिस्काउंट कब दिया जाएगा सर, ओनली कैश ट्रांजैक्शन पे। बात क्लियर हो गई। उसके बाद अब देखिए ध्यान से, जो ट्रेड डिस्काउंट होता है, जो आपका क्या होता है, ट्रेड डिस्काउंट होता है, ये आपका बिफोर सेल अलाउ होता है। क्या होता है आपका, बिफोर सेल अलाउ होता है। और कैश डिस्काउंट होता है वो कब होता है आपका, आफ्टर सेल अलाउ होता है। मतलब सामान के बेचने से पहले ही जो डिस्काउंट दिया जाए, सामान अभी बिका नहीं है, सामान अभी दुकान पे डिस्प्ले में लगा है, तो भी साठ परसेंट, साठ परसेंट, नब्बे परसेंट, तीस परसेंट डिस्काउंट दे रहे हो आप, यानी सामान बिकने से पहले आप जो डिस्काउंट दे रहे हो वो डिस्काउंट क्या कहलाएगा आपका? ट्रेड डिस्काउंट कहलाएगा। लेकिन अगर हम कैश डिस्काउंट की बात करें तो कैश डिस्काउंट जब सामान बिक गया है, भाई सामान बिकने के बाद ही तो पैसा रिसीव होता है। बात क्लियर हो गई। अब एक लास्ट पॉइंट देख लीजिएगा, रिकॉर्डिंग। रिकॉर्डिंग यानी जर्नल एंट्री। रिकॉर्डिंग यानी क्या आपकी? जर्नल एंट्री। तो ट्रेड डिस्काउंट की कोई जर्नल एंट्री नहीं होती, no journal entry, no journal entry. लेकिन अगर हम कैश डिस्काउंट की बात करें तो कैश डिस्काउंट की आपकी जर्नल एंट्री होती है। कैश डिस्काउंट की आपकी क्या होती है बेटा? जर्नल एंट्री होती है। यानी ट्रेड डिस्काउंट की कोई जर्नल एंट्री नहीं होती और कैश डिस्काउंट की आपकी जर्नल एंट्री होती है। बात समझ में आ गई? इतना इतना डिफरेंस क्लियर हो गया। यहां पे आफ्टर और बिफोर ही लिख लो अगर बेस ऑफ डिफरेंस देखना चाहते हो तो, ठीक है। बात क्लियर हो गई बेटा। तो ये ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट का डिफरेंस समझ में आ गया कि नहीं आ गया आपको? ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट का डिफरेंस समझ में आ गया। चलिए एक छोटा सा क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है, ताकि आपके मन में कोई समस्या ना रहे इस ट्रेड डिस्काउंट और कैश डिस्काउंट को लेकर, ठीक बेटा। अब देखिए, जैसे मान लीजिए राम ने क्या किया कि एक लाख रुपए की मशीन परचेज की। कितने की मशीन परचेज की? एक लाख की मशीन परचेज की टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट पे। कितने पे आपका? टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट। अभी, अभी हम कैश डिस्काउंट डिस्कस नहीं कर रहे हैं, सिर्फ क्या डिस्कस कर रहे हैं? Trade discount. राम ने एक लाख रुपए की मशीन खरीदी दस परसेंट ट्रेड डिस्काउंट पे। तो अगर हमें राम की किताब में एंट्री करनी है तो राम यानी ये क्या हो गया आपका? परचेजर हो गया। राम ने खरीदा है, राम ने क्या किया है? खरीदा है। तो एंट्री क्या करेंगे राम? एंट्री करेंगे sir machine account debit to cash account. Machine account debit to क्या आपका? Cash account. लेकिन सवाल ये उठता है कि सर अमाउंट कितना लिखा जाए? भाई एक लाख का था, दस परसेंट डिस्काउंट आपको मिला है, इसका मतलब एक लाख में से जब हम दस परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा? दस हजार। यानी आपको दस हजार की छूट मिल गई, तो आप पेमेंट कितना करोगे? नब्बे हजार। यानी आप यहां पे एंट्री कितने से करोगे? नब्बे हजार से। अब आपके मन में सवाल आएगा कि सर ट्रेड डिस्काउंट वाली एंट्री नहीं किया आपने। अरे अरे अभी अभी बताया भैया, अभी अभी जस्ट बताया कि ट्रेड डिस्काउंट की जर्नल एंट्री नहीं होती है, नो जर्नल एंट्री। यानी ट्रेड डिस्काउंट की आपको सेपरेट जर्नल एंट्री करने की कोई आवश्यकता नहीं है।
बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? इतना समझ में आ गया? पक्का? इतना नोट करो। अब इसके आगे का जो कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा लेंदी है, तो वो हम अगली क्लास में क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। ठीक है बेटा, तो इसके आगे का जो कॉन्सेप्ट है वो हम अगली क्लास में नोट डाउन करेंगे, समझेंगे। फिलहाल आज की क्लास समझ में आ गई कि नहीं आ गई? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं क्लियर हो गया? कोई दिक्कत तो नहीं? कंपाउंड जर्नल एंट्री, डिस्काउंट और टाइप ऑफ डिस्काउंट को लेकर कोई समस्या तो नहीं है? और अगर है तो हमारा जो नीचे दिया गया नंबर है इस पे आप हमें कॉल या मैसेज कर सकते हैं। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय श्री महाकाल। जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। मैं विपुल मिश्रा। तो बेटा जी, लास्ट क्लास की अगर हम बात करें तो लास्ट क्लास में हमने क्या पढ़ा था? सर, ट्रेड डिस्काउंट के बारे में हम बात कर रहे थे। ट्रेड डिस्काउंट इनफैक्ट डिस्काउंट के बारे में हम डिस्कस कर रहे थे और डिस्कस में हमने आपको बताया था कि डिस्काउंट आपकी दो कैटेगरी का होता है, दो तरीके का होता है। एक होता है आपका ट्रेड डिस्काउंट और एक होता है आपका क्या, कैश डिस्काउंट। इसको लेकर हम चर्चा कर रहे थे और साथ ही साथ हमने आपको बताया था कि अगर डिस्काउंट रिसीव हो रहा है, अगर डिस्काउंट क्या हो रहा है, रिसीव हो रहा है, तो उस केस में क्या कहानी होगी, क्या घटनाएँ होंगी, ठीक है, और अगर डिस्काउंट अलाउ होगा तो हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमने आपको लास्ट क्लास में बता दिया था। अब उसी से रिलेटेड आज हम आपको क्या कराने चल रहे हैं, जर्नल एंट्री कराने चल रहे हैं, यानी journal entry related to the discount. इसमें आपका ट्रेड भी शामिल होगा, इसमें आपका डिस्काउंट भी शामिल होगा। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के क्लास को हम लोग क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको क्लास समझ में आ रही है, लेक्चर समझ में आ रहा है, तो बेटा जी थोड़ा सा आप लोग अपनी अंगूठे को कष्ट करें और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमसे जुड़ने के लिए हमारे नीचे दिए गए नंबर पे हमें कॉल करें। चलिए बेटा जी बात करते हैं हम। देखो जी, जब हम यहाँ पे एक क्वेश्चन करते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन, जैसे मान लीजिए एजी कंपनी, इसने क्या किया कि एक मशीन है, एक क्या है आपका मशीन है जिसका वैल्यू आपका पचास हज़ार रुपये है, जिसका वैल्यू आपका कितना है, पचास हज़ार रुपये है। टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट पे, टेन परसेंट ट्रेड डिस्काउंट पे इसने क्या किया, इसको खरीद लिया। ठीक है, दस परसेंट ट्रेड डिस्काउंट को इस, इसको खरीद लिया। और किससे खरीदा, राम एंड कंपनी से। कितने से खरीदा, किससे खरीदा बेटा, राम एंड कंपनी से।
ठीक है, तो यहाँ पर हम परचेजर की भी बुक में एंट्री करना सीखेंगे और हम सेलर की भी बुक में एंट्री करना सीखेंगे। क्यों? क्योंकि हमें ये भी जानना है कि परचेजिंग प्राइस क्या होगा और हमारा सेलिंग प्राइस क्या होगा, फिर उसी हिसाब से हम जर्नल एंट्री करेंगे। तो अभी तो फिलहाल हम ट्रेड डिस्काउंट लेकर चल रहे हैं। अब देखो ज़रा, अगर हम एजी की बात करें तो एजी कंपनी आपकी क्या होगी, परचेजिंग कंपनी हो जाएगी। तो आपका जो लिस्ट प्राइस है, आपका जो क्या है बेटा, लिस्ट प्राइस। अब आप कहोगे कि सर ये लिस्ट प्राइस क्या है? लिस्ट प्राइस का मतलब होता है कि ऐसा प्राइस जिसमें अभी कोई भी डिस्काउंट डिडक्ट नहीं हुआ है, ना इसमें कैश डिस्काउंट डिडक्ट हुआ है, ना इसमें आपका ट्रेड डिस्काउंट क्या हुआ है, डिडक्ट हुआ है। बात क्लियर हो गई बेटा। तो अब देखिए आपका लिस्ट प्राइस कितना है। आप कहोगे कि सर हमारा लिस्ट प्राइस कितना है, पचास हज़ार है। अब इसमें से हम सबसे पहले क्या करेंगे, लेस करेंगे टेन परसेंट टी डी लेस करेंगे। टेन परसेंट क्या लेस करेंगे, टी डी। तो दस हज़ार का दस परसेंट यानी कितना आ गया आपका, पाँच हज़ार आ गया। तो बैलेंस कितना बचा आपका, पैंतालीस हज़ार। तो एजी के लिए यही परचेजिंग होगा, और अगर हम राम एंड कंपनी की बात करें तो यही उनके लिए क्या होगा, सेलिंग होगा। यही उनके लिए क्या होगा, सेलिंग होगा। तो सबसे पहले हम एजी कंपनी की बात करेंगे कि सर एजी कंपनी क्या एंट्री करेगी। तो एजी कंपनी एंट्री करेगी बेटा मशीनरी, क्या एंट्री करेगी आपका, नोट करते रहेंगे, machinery account debit to Ram and company, machinery account debit to Ram and company. और कितने से सर, फोर्टी फाइव थाउजेंड से। कितने से बाबू, फोर्टी फाइव थाउजेंड से। तो ये तो परचेजिंग कंपनी अपने किताब में एंट्री कर रही है, लेकिन अब बात करते हैं कि सर सेलिंग कंपनी क्या एंट्री करेगी। तो सेलिंग कंपनी क्या एंट्री करेगी बेटा, कंपनी एंट्री करेगी आपका AG company account debit to machinery, to machinery, और कितने से आपका, पैंतालीस हजार से। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया, बात क्लियर हो गई, समझ में आ गया। अच्छा, डिफरेंस हम लोग लास्ट क्लास में ही डिस्कस कर चुके थे, टीडी और सीडी का डिफरेंस हम लोग लास्ट क्लास में ही क्या कर चुके थे, डिस्कस कर चुके थे। ठीक है, चलो ये क्वेश्चन समझ में आ गया आपको पक्का? चलें हम आगे। आइए फिर एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब इस क्वेश्चन में हम ट्रेड को भी शामिल करते हैं और किसको शामिल करते हैं आपका, कैश को भी शामिल करते हैं। ठीक है, अब सेम क्वेश्चन, जैसे मान लीजिए एजी ने क्या किया, मशीनरी खरीदा और मशीन का प्राइस है आपका एक लाख रुपया। ठीक है, क्वेश्चन क्या कहता है कि टेन परसेंट टी डी यानी दस percent trade discount and five percent additional cash discount, five percent additional कैश डिस्काउंट दिया गया है, यानी 10% कैश डिस्काउंट है, और माफ करिएगा 10% आपका क्या है, ट्रेड डिस्काउंट है, और आपका 5% क्या है भैया, कैश डिस्काउंट है। बात क्लियर हो गई बेटा, बात क्लियर हो गई। चलें आगे। अच्छा चल, अच्छा सर एक बात बताओ, इसमें भी कैलकुलेशन वैसे ही होगी हमारी? बिल्कुल कैलकुलेशन आपकी वैसे ही होगी। यानी सबसे पहले हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, आपका लिस्ट प्राइस लिखेंगे। तो लिस्ट प्राइस हमारा कितना है भाई, हमारा लिस्ट प्राइस कितना है आपका 1 लाख। इसमें से हम लेस करेंगे आपका क्या, टीडी। तो टीडी आपका कितना आ जाएगा सर, दस हज़ार, दस हज़ार। तो माइनस करने के बाद अब हमारा बैलेंस कितना बचा, 90,000। अच्छा यहाँ पे लिखा है कि आप 5% कैश डिस्काउंट दे रहे हैं। हम 5% क्या दे रहे हैं, कैश डिस्काउंट दे रहे हैं। तो हमेशा याद रखिए जितना आपने कैश पे किया है उतने परसेंट पे ही आपको डिस्काउंट मिलेगा। अब यहाँ पर कुछ नहीं दिया कि कितना परसेंट कैश आपने दिया है, हम ये मानेंगे कि आपने 90 का 90,000 आपने पे कर दिया होगा। आपने 90 का 90,000 आप पे करने के लिए क्या हो गए हैं, रेडी हो गए हैं। लेकिन आपको 90,000 नहीं पे करना है, बल्कि इसमें से भी आपका सीडी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यानी कैश डिस्काउंट आपका माइनस हो जाएगा। तो बेटा 90,000 का 5% कितना आएगा, नौ पचा पैंतालीस, यानी चार हज़ार पाँच सौ। तो 4,500 जब हम माइनस करेंगे तो बैलेंस हमारा कितना आएगा, जीरो जीरो, अ, दस में से पाँच गया पाँच, फिर दस में से नौ में से पाँच चार गया, बचा कितना, पाँच, और यहाँ पे 85,500। तो ये आपका परचेजिंग प्राइस भी हो जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा, सेलिंग प्राइस भी हो जाएगा। ये आपका परचेजिंग प्राइस भी हो जाएगा और ये आपका क्या हो जाएगा, सेलिंग प्राइस। बात क्लियर हो गई बेटा। अच्छा चलिए एजी की, अ, किताबों में एंट्री करते हैं, ध्यान से देखिएगा, एंट्री बहुत ध्यान से देखिएगा बाबू। ये देखिए मशीनरी, तो मशीनरी का अमाउंट कितना लिखा जाए भाई, मशीन कितने की आई है। अब आप कहोगे कि सर मशीन आई है हमारे पास कितने की, 90,000 की। अगर मैं आपसे पूछूं कि आपने पेमेंट कितना किया है, तो आपने पेमेंट कितना किया है, 85,500। आपको डिस्काउंट मिला है, तो अगर आपको डिस्काउंट मिलता है तो वो डिस्काउंट आपके लिए जरा सोच के बताइए प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा। और प्रॉफिट का बैलेंस क्या करते हैं, प्रॉफिट का बैलेंस क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। क्या करते हैं बेटा, क्रेडिट करते हैं। यानी मशीनरी कितने से आपका, 90,000 से, टू कैश Account कितने से बाबू, 85,500 से, और टू आपका क्या, डिस्काउंट, और कितने से आपका, पैंतालीस से। कितने से आपका? पैंतालीस से। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये तो जर्नल एंट्री हो गई किसकी किताब में? बायर की किताब में। किसकी किताब में आपका? बायर की किताब में। अच्छा, अगर यही एंट्री हमें सेलर की किताब में करनी रहे, किसकी किताब में करनी रहे बेटा? सेलर के। तो अच्छा अब एक मिनट सुनो जरा, सेलर की किताब की एंट्री की बात करते हैं। अभी बायर से हम पूछ रहे थे कि बायर ने कितना पेमेंट किया, अब यही सवाल हम घुमा दे रहे हैं। जरा बताओ सेलर ने कितना पैसा रिसीव किया? तो सेलर ने डिस्काउंट कितना दिया? तो अगर सेलर डिस्काउंट दे रहा है तो उसके लिए डिस्काउंट क्या होगा? लॉस। तो लॉस का बैलेंस क्या होगा? डेबिट। बात क्लियर हो गई। यानी एंट्री देखिए सेलर की किताब में, यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे? कैश Account डेबिट कितने से? पचासी हजार पाँच सौ। फिर आपका क्या? डिस्काउंट Account डेबिट कितने से? पैंतालीस सौ से। और फिर आपका क्या? टू मशीनरी, और मशीनरी कितने की गई है आपकी? नब्बे हजार से। बताओ बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? देखो बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, बस थोड़ा सा समझने की देर है सेलर के लिए और परचेजर के लिए। बात क्लियर हो गई बेटा? आइए आगे देखते हैं, जल्दी से नोट डाउन करेंगे। चलो बेटा आगे चलें। तो ये हो गया हमारा, ठीक है। अब एक केस और करते हैं, ये दूसरा क्वेश्चन समझ में आ गया, एक और केस देखते हैं, ठीक है। देखिए ज़रा सेम क्वेश्चन उठाते हैं, ठीक है। एजी ने क्या किया? एजी मतलब अकाउंटिंग गुरु, ठीक है। एजी मतलब क्या आपका? अकाउंटिंग गुरु। तो एजी ने क्या किया कि एक लाख की मशीन इस बार फिर खरीद ली। अमाउंट चेंज कर दें कि वही रहने दें? हाँ? वही रहने दें या चेंज कर दें? कर दें, चला भैया कह देते तोरे हिसाब से। तो एजी ने क्या किया कि पंद्रह एक लाख पचास हजार की मशीन खरीदी, ठीक है। कितने की खरीदी? है? हाँ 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 हाँ, चलिए एजी ने क्या किया कि एक लाख पचास हजार का मशीन खरीदा, ठीक है बेटा। आगे क्वेश्चन जरा ध्यान से देखना, क्योंकि इस क्वेश्चन में आपको कुछ ट्विस्ट एंड ट्विंस मिलेंगे, कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स मिलेंगे, देखना जरा।
दस परसेंट टी डी, दस परसेंट क्या? TD, five percent CD, five percent क्या? CD, and AG paid only sixty percent in cash. ये लाइन बड़े ध्यान से देखिएगा, क्योंकि ये लाइन आपको कैश डिस्काउंट को इफेक्ट करने में मैं, म, म, क्या करेगी, आपको मैनेज करेगी। देखना ज़रा, इससे पहले जो आप क्वेश्चन किए थे उसमें हम ये अजम्पशन लिए थे कि सारा का सारा पेमेंट हो गया है, लेकिन इसमें ये कह रहा है कि सर आपने सारा का सारा पेमेंट नहीं किया, बल्कि कितना परसेंट पेमेंट किया है, सिक्सटी परसेंट पेमेंट किया है। मतलब जो कैश डिस्काउंट दिया जाएगा, ध्यान से सुनो, जो कैश डिस्काउंट दिया जाएगा वो सिर्फ सिक्सटी परसेंट कैश पे मिलेगा, बाकी फोर्टी परसेंट कैश पे नहीं मिलेगा। सर कैसे, आओ देखते हैं। देखो लिस्ट प्राइस आपका कितना, अब आप कहोगे सर डेढ़ लाख, ठीक है, इसमें से सीडी घटाओ, सॉरी इसमें से टीडी घटाओ, टीडी हमने घटाया तो कितना आ गया पंद्रह हजार, तो बैलेंस कितना आ गया आपका एक लाख पैंतीस हजार। बड़े ध्यान से देखो अब, अब इस एक लाख पैंतीस हजार को दो भागों में बांटो, इस एक लाख पैंतीस हजार को कितने भागों में बांटो, दो भागों में बांटो। एक भाग होगा आपका कैश पेमेंट और एक भाग होगा आपका क्रेडिट। एक भाग होगा आपका कैश पेमेंट और एक भाग होगा आपका क्या, क्रेडिट। देखो कैश पेमेंट आपने कितना किया है सिक्सटी परसेंट, तो क्रेडिट कितना हो गया आपका फोर्टी परसेंट। यानी ये जो सिक्सटी परसेंट है इसी पे आपको पांच परसेंट का क्या मिलेगा, सीडी मिलेगा। क्या मिलेगा आपको, पांच परसेंट का सीडी मिलेगा। यानी एक लाख पैंतीस हजार का साठ परसेंट। कैलकुलेटर कहाँ है भाई, आप लोग कैलकुलेट करो जल्दी से। तो एक लाख पैंतीस हजार का साठ परसेंट बेटा कितना आ जाएगा, इक्यासी हजार रुपये आ जाएगा। कितना आ जाएगा, इक्यासी हजार। अब इस इक्यासी हजार में से हम दो पाँच परसेंट क्या घटाएंगे, सीडी घटाएंगे, यानी इक्यासी हजार का पाँच परसेंट यानी कितना हो गया, चालीस पचास।
तो पेमेंट आप करोगे कितना? Sixty sorry seventy six nine fifty, ये आप पेमेंट करोगे, ठीक है। इतना समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बोलो बच्चा, इतना समझ में आ गया? इतना समझ में आ गया? आओ एंट्री कर लें फिर। एंट्री देखो, मशीनरी, आपके पास मशीन कितने की आ रही है? आप बड़े प्यार से कहोगे कि सर एक लाख पैंतीस हज़ार की, ठीक है। आपने पेमेंट कितना किया? टू कैश, आपने पेमेंट कितना किया जरा बताओ, आपने पेमेंट कितना किया सर? छिहत्तर हज़ार नौ सौ पचास रुपया। ओके, आपको डिस्काउंट कितना मिला सर? हमें डिस्काउंट मिला चार हज़ार पचास रुपया। जरा चेक करो, एक लाख पैंतीस हज़ार आ गया क्या? नहीं सर, अभी तो नहीं आया, डिफरेंस आ रहा है। सर ये डिफरेंस कौन सा? अरे ये देखो, अभी क्रेडिट वाला बैलेंस तो आपने लिखा ही नहीं भैया। क्या आपने लवलेश क्रेडिट वाला बैलेंस लिखा? नहीं सर। तो एक लाख पैंतीस हजार का चालीस परसेंट यानी कितना आपका? चौवन हजार। ये उधार हो जाएगा, ठीक है। ये क्या हो जाएगा आपका? उधार हो जाएगा। तो वो हो गया आपका टू क्रेडिटर या उसका नाम या वेंडर, ठीक है बेटा। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं, समस्या तो नहीं? चलो फिर जल्दी से नोट करो, एक क्वेश्चन और देते हैं। चलो ये तो हो गया बायर की बुक में। अच्छा सेलर की किताब में क्या एंट्री होगी? आओ देख लेते हैं सेलर के, सेलर में देखते हैं क्या एंट्री होगी। सर सेलर को पैसा कितना मिलेगा? Sir cash account debit seven six nine five zero, ठीक है। डिस्काउंट बताइए ज़रा, डिस्काउंट बताइए, ठीक। उसके बाद अब यहाँ पे ये क्या लिखेंगे हम? डेटर ना, तो डेटर Account डेबिट कितना? उधार है ना बेटा, चौवन हज़ार। और फिर आपका क्या? टू मशीनरी जो आपके पास से गई है, कितने की? एक लाख पैंतीस हज़ार रुपए। बताओ कॉन्सेप्ट क्लियर? बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, झूठे तुम लोग इधर उधर के चक्कर में फंसे हो, है? एक कहावत है ना, क्यों पड़े हो चक्कर में जब कोई नहीं है टक्कर में, हैं? और क्या। चलो आगे चलें, एक क्वेश्चन और दें आपको करने के लिए ऐसा ही, जल्दी नोट डाउन करो बेटा। एक क्वेश्चन आपको देते हैं हम करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट। खाली आप मेरे को वर्किंग बना के दिखाओ, अमाउंट बताओ, अमाउंट। एंट्री तो कर लोगे मुझे पता है, इतना तो कॉन्फिडेंस हो गया है आप लोगों पे मुझे कि आप लोग एंट्री कर लोगे। खाली अमाउंट की कैलकुलेशन बच्चे गलत कर देते हैं, और जब अमाउंट की कैलकुलेशन गलत होती है तो एंट्री की भी कैलकुलेशन क्या हो जाती है, गलत हो जाती है। सही है।
हम्म वो तो वही बात हो गई कि दिल लगी हम करें तो करें क्या, जब सारा जमा ही बेवफा निकल गया। चलो आओ देखो आगे देखते हैं, क्वेश्चन देखते हैं बेटा। जैसे मान लीजिए श्याम ने दो लाख रुपए की मशीनरी, चलो इस बार फर्नीचर कर दें यार, ठीक है। श्याम ने दो लाख का फर्नीचर खरीदा है टेन परसेंट टी डी पर एंड फाइव परसेंट सी डी पर, ठीक है। Shyam paid, Shyam paid only forty percent in cash, forty percent in cash. Yes, continue करिए भैया, अमाउंट बताइए। हाँ, आपका समय शुरू होता है अब।
समय हो गया समाप्त। अब जरा देखिए सभी लोग अपने अपने स्क्रीन पे, देखिए ज़रा क्या आपने सही किया है। लिस्ट प्राइस हमारा कितना था? दो लाख। हमने सीडी घटाया दस परसेंट यानी बीस हज़ार, बैलेंस कितना बचा? एक लाख अस्सी हज़ार। फिर इसको हमने दो भागों में क्लासीफाई किया, चालीस परसेंट और साठ परसेंट, क्योंकि चालीस परसेंट ही कैश हो रहा है। ठीक है, तो एक लाख अस्सी हज़ार का हमने चालीस परसेंट निकाला तो कितना आ गया आपका? सेवेंटी टू थाउजेंड। अब इसी पे हम फाइव परसेंट आपका सीडी घटाएंगे, कितना आ गया आपका? छत्तीस सौ। तो बैलेंस कितना आ गया आपका? अड़सठ चार सौ। फिर कितना आएगा? ठीक है बेटा, नोट डाउन करेंगे जल्दी से। बेटा जी आपने पेमेंट कितना किया है? चालीस परसेंट, तो डिस्काउंट भी कितने पे मिलेगा? चालीस परसेंट। तो एक लाख अस्सी हज़ार का अगर आप चालीस परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा? बहत्तर हज़ार आएगा। ठीक है, कितना आएगा आपका? बेटा जी आप माइनस कर रहे हो, गुणा लगाओ बीच में। कैलकुलेटर अगर चला रहे हो तो कैलकुलेटर को थोड़ा अच्छे से चलाओ। अब ये एक लाख सा-, एक लाख अस्सी हज़ार को एक लाख अस्सी हज़ार माइनस साठ परसेंट लिख दे रहे हैं या माइनस चालीस परसेंट लिख दे रहे हैं, तो इसीलिए वर्किंग इस तरीके से की जाती है बेटा। और कैलकुलेटर ये होता है ना कि मोबाइल होता है। ठीक है, मोबाइल की कैलकुलेशन मत दिखाओ, मोबाइल के में जो कैलकुलेटर होता है वो सिंगल को फॉर्म करता है। ठीक है बेटा, चलो बाकी लोग समझ गए कि नहीं समझे? बाकी लोगों को कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए आ गया ना बेटा, किसका किसका सही एक बार हाथ उठा दो। ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड। और आप तो कैलकुलेटर के वो हो, चलो जल्दी करो। तो ये था बच्चे आपका ट्रेड डिस्काउंट, समझे? ये था आपका ट्रेड डिस्काउंट, ये था आपका क्या, कैश डिस्काउंट। बात समझ में आ गई बाबू? बात कोई दिक्कत तो नहीं? चलो फिर, तो आपने अभी तक क्या पढ़ा सर? हमने अभी तक कंपाउंड एंट्री भी पढ़ लिया, हमने आपका ओपनिंग एंट्री भी कंप्लीट कर लिया, और साथ ही साथ हमने डिस्काउंट वाली भी एंट्री क्या कर लिया है बच्चे, समझ लिया है। अब बारी है कुछ और एंट्री को समझने की, जिसे हम नाम देंगे आपका स्पेशल एंट्री का नाम लेंगे। किसका नाम देंगे बेटा? आपका स्पेशल एंट्री का नाम देंगे। अब सवाल ये उठता है कि सर स्पेशल एंट्री में क्या-क्या पढ़ना है हम लोगों को, स्पेशल एंट्री में क्या-क्या पढ़ना है? बेटा जी अगर आपको याद हो तो पहली क्लास में ही मैंने आपको स्पेशल एंट्री के बारे में लिखाया था। कई सारे पॉइंट हमने पढ़े थे, जिसमें आउटस्टैंडिंग था, जिसमें आपका प्रीपेड था, जिसमें आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल था, इंटरेस्ट ऑन लोन था, बैड डेप्ट था, बैड डेप्ट रिकवरी था, है ना? था कि नहीं था सर? था। तो बेटा जी चलिए सबसे पहले हेडिंग आप लोग डालिए जर्नल एंट्री रिलेटेड टू, लिखिए ज़रा अगला पॉइंट लिखिए, journal entry related to related to bad debt and recovery, recovery of bad debt, recovery of bad debts. चलिए आइए देखते हैं। देखिए ये बैड डेप्ट क्या होता है सर? बैड डेप्ट का मतलब क्या होता है कि भाई जिसको हमने उधार में सामान बेचा था या जिसको हमने पैसा उधार में दिया था, दो चीज़ें, जिसको हमने सामान क्या किया था उधार में बेचा था या जिसको हमने उधार में पैसा दिया था, अब वो पैसा देने में सक्षम नहीं है, they is not able to pay, वो पैसा नहीं दे पा रहा है। तो अगर वो पैसा नहीं दे पा रहा है तो क्या करेंगे हम सर? रास्ते में मिला कहीं पे तो दो चार लपोड़ा मार देंगे। दो चार कंटाप मारने के बाद क्या आपका पैसा मिल जाएगा? अरे आप बिजनेसमैन हैं यार, आप क्या हैं? बिजनेसमैन हैं। तो आपके अंदर लॉस को, अ, बियर करने की क्षमता होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? लॉस को बियर करने की क्या होनी चाहिए? क्षमता। भाई सीधी सी बात है, अगर आप ये कहो कि नहीं अब हम मार धाड़ करने लगेंगे, अरे तो मार धाड़ करोगे तो पुलिस क्या करेगी? आपकी आरती उतारेगी, आपको भी तो उठा के जेल में भेज देगी। आपको क्या करेगी? जेल में भेज देगी। तो आपको ऐसा नहीं करना है कि चलो ठीक है गुड्डू भैया की तरह निकाले कट्टा और ठाए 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 करने लगे, नहीं करेंगे ना, नहीं करना ऐसा। You are a businessman, you are a क्या? बिजनेसमैन। अच्छा, एक बहुत ही सम्मानित अध्यापक हैं ओझा सर, सुना है आप लोग, आप लोगों ने नाम उनका, ओझा सर। अगर आप ओझा सर की बातें सुनो ध्यान से कभी, तो ऐसा मोटिवेट करते हैं वो, ऐसा मोटिवेट करते हैं।
इतना ज़्यादा मोटिवेट कर देते हैं कि बंदा उनकी बातें सुनकर सीधा निकाल ले कट्टा, सीधा निकाल ले बंदूक। उनका सीधा कहना है कि हम क्रांतिकारी पैदा करना चाहते हैं। अरे ठीक है, क्रांतिकारी पैदा करिए, लेकिन आप एक बिजनेसमैन हैं। अब बिजनेसमैन ना तो किसी का दोस्त होता है ना किसी का दुश्मन होता है। अगर दोस्त भी होगा तो भी आपसे पैसा लेगा, दुश्मन होगा तो भी आपको सामान बेचेगा, ये भी आप जानिए। तो सीधी सी बात है, यहाँ पे बैड डेब्ट की अगर हम बात कर रहे हैं, मतलब मान लीजिए कि एक आपका डेटर है, एक आपका क्या है बाबू, डेटर है, सामने देखिए। अब डेटर का डेटर मान लीजिए एक लाख रुपए का है, डेटर कितने का है, एक लाख का है। अब ये डेटर इंसॉल्वेंट हो गया, क्या हो गया आपका, इंसॉल्वेंट, मतलब अब ये दिवालिया हो गया है, ये पैसा देने के सक्षम में नहीं है, ये काबिल नहीं है पैसा देने के लिए, पूरा का पूरा एक लाख रुपए देने को। लेकिन इसने कहा कि सर हम एक रुपए के बदले आपको तीस पैसे का पेमेंट कर देंगे, एक रुपए के बदले हम आपको कितने का पेमेंट कर देंगे, तीस पैसे का पेमेंट कर देंगे। तो अगर आप मेरे को तीस पैसे का पेमेंट कर रहे हो तो इसका मतलब मुझे कितना पैसा नहीं मिलेगा, सत्तर पैसा। तो ये जो सत्तर पैसा नहीं मिल रहा है यही मेरे लिए क्या बन जाएगा, बैड डेप्ट बन जाएगा, यानी डूबत ऋण बन जाएगा या डूबत धन बन जाएगा कि जो पैसा अब हमें रिसीव नहीं होगा, जो पैसा हमें रिसीव नहीं होगा। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? अब सवाल ये उठता है कि इससे रिलेटेड जर्नल एंट्री क्या होगी सर? क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? चलो अब मैं आपसे पूछता हूं बेटा, अगर एक, एक रुपए के बदले आपको तीस पैसा मिल रहा है तो एक लाख के बदले कितना मिलेगा आपको? आप कहोगे तीस हजार। एक लाख के बदले आपको मिल कितना रहा है, तीस हजार। कितना नहीं मिल रहा है, सत्तर हजार। टोटल जोड़ा कितना आ गया, एक लाख। आइए एंट्री करते हैं। तो एंट्री क्या होगी, कोई सवाल? हाँ बताओ। गधा कहीं का सवाल पूछ रहा हूं तो कह रहा भूल गया सर, <laughs> याद आ जाए तो बताना। चलो एंट्री देखो, चलो आओ देखो एंट्री देखो बेटा। कैश Account डेबिट, कैश कितने से बेटा, कितना पैसा मिला, तीस हजार। अच्छा एक बात बताओ, ये जो बैड डेप्ट है आपके लिए, ये प्रॉफिट है कि लॉस है? लॉस का बैलेंस क्या करते हैं, लॉस का बैलेंस क्या करते हैं, डेबिट करते हैं ना। तो बैड डेप्ट को यहाँ पे क्या करेंगे, बैड डेप्ट को यहाँ पे क्या करेंगे, डेबिट। यानी बैड डेप्ट Account डेबिट कितने से बेटा, सत्तर हजार से, और टू आपका क्या, डेटर, टू आपका क्या, आपका डेटर कितने से, एक लाख से। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया?
अच्छा, यही एक एंट्री थी जो आपको समझ नहीं आई थी इलेवेंथ में, पूरे इलेवेंथ में। अच्छा, सीए में आके समझ में आ गई? आ, आ गई ना? चलो एक काम करो, एक काम करो भैया, फीस पूरी जमा कर दो फिर, अगर समझ में आ गई तो। <laughs> चलो अच्छा नोट करो। अब देखो, अब अब ये भी बच्चा सोच रहा होगा कि झूठा है हमने कही दिया। <laughs> चलो अच्छा नोट डाउन करो जल्दी से। तो ये बैड डेब्ट की बेटा एंट्री समझ में आ गई कि नहीं आ गई? पक्का? कोई दिक्कत तो नहीं? सर अब एक बात बताओ, मान लो पूरा का पूरा पैसा डूब जाता, पूरा का पूरा पैसा डूब जाता, तो अगर पूरा पैसा डूब जाता तो कैश तो कुछ रिसीव ही नहीं होता, तो कैश की एंट्री क्यों करना? यानी एक लाख पूरा डूब जाता तो बैड डेब्ट account debit to debtor, पूरा पैसा डूब जाता तो बैड डेब्ट account डेबिट टू क्या आपका डेटर। कुछ बच्चों के दिमाग में सवाल आ गया होगा, ठीक है आ गया तो आंसर मिल गया कि नहीं मिल गया? चलो अच्छा, ये बैड डेब्ट वाला पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया? अब थोड़ा सा बैड डेब्ट रिकवरी देखते हैं, रिकवरी ऑफ बैड डेब्ट देखते हैं। सर ये रिकवरी ऑफ बैड डेब्ट क्या होता है? बेटा जी आपका पैसा डूबा 2019 में, ठीक है, चल रहा है 2024। अब 2024 में जैसे मैंने आपसे एक लोग एक दिन कहा था कि आज तक मेरे ऊपर किसी का एक रुपए का उधार नहीं है, एक दिन मैंने आप लोगों से कहा था। और फिर मैंने एक शब्द ये भी कहा था कि एक व्यक्ति को मुझे पाँच हजार रुपए का भुगतान करना है, जिस दिन वो व्यक्ति मुझे मिल जाएगा मैं उसको भुगतान कर दूंगा, उसको छोड़कर बाकी मेरे ऊपर एक रुपए का किसी का बकाया नहीं है। अब सोचो वो व्यक्ति जो आज से चार साल पांच साल पहले जिसने मुझे पैसा दिया होगा उसके लिए तो मैं बैड डेब्ट हो गया ना, लेकिन अब सोचो 2024 में मुझे वो मिल जाए, 2024 में मुझे क्या हो जाए, मिल जाए, और एकाएक मैं कहूं अरे भैया फलाने, तो कहेगा हाँ भैया, तो मैं कहूंगा भाई आपने 2019 में मेरे से मुझे पैसा दिया था, ये लो पांच हजार रुपया। अब उसके लिए जो वो ऑलरेडी बैड डेब्ट कर चुका है उसके लिए वो पैसा जब रिसीव हो जाएगा तो वो बैड डेब्ट क्या हो जाएगा, रिकवरी हो जाएगा। यानी जो पैसा आपका पास्ट में डूब गया था वो पैसा आपको फ्यूचर में या प्रेजेंट में, आपको फ्यूचर के प्रेजेंट में, क्या बोला मैंने, फ्यूचर के प्रेजेंट में मिल जाए। फ्यूचर के प्रेजेंट मतलब कभी भी, और जिस दिन आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो उस दिन आपको क्या हो जाए, मिल जाए, तो वो आपके लिए क्या कहलाएगा, बैड डेब्ट रिकवरी कहलाएगी। क्या कहलाएगी बच्चे, बैड डेब्ट रिकवरी कहलाएगी। समझ में आया कि नहीं आया? अब चलो इसी क्वेश्चन को लेकर चलते हैं। अब जैसे मान लीजिए आपका डूबा कितना था, आप कहोगे कि सर सत्तर हजार डूबा था। कितना डूबा था, सत्तर। इसने कहा कि सर मैं आपको बीस हजार रुपया अभी ले लो, अभी मेरे पास इससे ज़्यादा नहीं है। दो साल के बाद इसने मेरे से कहा कि सर बीस आपका कितना डूबा था सर? मैंने कहा यार सत्तर। सर ये लो बीस हज़ार रुपये ले लो। तो यानी जो आप बैड डेप्ट मान चुके थे उसमें से बीस हज़ार मिल गया कि नहीं मिल गया? तो यानी आपका कैश बैलेंस बीस हज़ार से बढ़ा कि नहीं बढ़ा? यानी कैश अकाउंट डेबिट कितने से? बीस हज़ार से। और टू यहाँ पे क्या लिखेंगे? बैड डेप्ट रिकवरी। क्या लिखेंगे बेटा? बैड डेप्ट रिकवरी कितने से? बीस हजार से। सर बैड डेप्ट रिकवरी देखा जाए तो एक तरीके से आपकी ये इनकम बन गई कि नहीं बन गई? बैड डेप्ट रिकवरी एक तरीके से आपकी क्या बन गई? इनकम बन गई कि नहीं बन गई? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया बेटा। तो journal entry related to the bad डेप्ट, journal entry related to the bad डेप्ट रिकवरी समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बोलो मेरे भाइयों, आ गया बेटा? समझ में आ गया पक्का? चलो फिर आगे चलें, आगे चलें। चलो एक क्वेश्चन आप भी करो, लिखो जरा। Mister Raja is a debtor, नाम है राजा और हैं डेटर, और हैं कितने के? दो लाख के। ही बिकम इंसॉल्वेंट, दिवालिया हो गए ये। ही बिकम क्या? इंसॉल्वेंट, राजा जी दिवालिया हो गए। एंड पे ओनली सिक्सटी पैसा, सिक्सटी पैसा इन वन रुपीज, साठ पैसा पे कर रहे हैं एक रुपए के बदले। एंट्री करो बेटा। तो बेटा दो लाख का साठ परसेंट यानी एक लाख बीस हजार हो जाएगा। ऐसे ही कर लो यार, समझ गए? तो दो लाख बीस हजार मिलेगा तो बाकी मिल कितना नहीं रहा है, चालीस। तो दो लाख का चालीस परसेंट दो दूनी आठ, दो चौके आठ है, यानी अस्सी हज़ार हो गया। ठीक है, अस्सी हज़ार नहीं मिलेगा तो अस्सी हज़ार हो गया बैड डेप्ट। टोटल कितना था राजा का? दो लाख। तो एंट्री क्या होगी भाई? एंट्री होगी आपकी कैश अकाउंट डेबिट कितने से? एक लाख बीस हज़ार से, बैड डेप Account डेबिट कितने से? अस्सी हज़ार से। और टू राजा जी कितने से? दो लाख से। बात समझ में आ गई बेटा? कोई दिक्कत तो नहीं? और मान लो राजा जी बाद में उनकी अंतरात्मा जाग गई, अंतरात्मा क्या हो गई? जाग गई। आफ्टर टू मंथ लिख लो फिर ऐसे ही, after two month Raja paid ten thousand, Raja paid ten thousand. Bad डेट रिकवरी हो गई भैया, क्या हो गई? बैड डेट रिकवरी। जल्दी करो, क्या एंट्री होगी? Cash account debit to bad debt recovery. तो बताइए भैया, ये टॉपिक समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ये टॉपिक समझ में आ गया बेटा? कोई ऐसा जो कह दे सर नहीं समझ में आया? सबको आ गया ना? आ गया? चैनल सब्सक्राइब किए हो कि नहीं किए हो? नहीं किए हो ना? कर लो यार। लाइक किए इस चैनल को? हाँ, जब सब्सक्राइबर है ना किया तो लाइक का करबा है। अच्छा कहला भाग, कहला कहला बाबू कहला। चला एक आगे हमारे सभी अगली क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय श्री महाकाल।